श्री कृष्ण कहते हैं, मृत्यु के बाद इंसान अपने साथ ये पांच चीजें ही ले जा सकता है। नमस्कार। आपने एक महत्वपूर्ण और गहन विचार प्रस्तुत किया है जो हमारे सनातन धर्म की प्रमुख मान्यताओं से जुड़ा है। मृत्यु को जीवन का अंतिम सत्य माना जाता है और इसके पीछे यह धारणा है कि आत्मा अमर होती है, केवल शरीर को छोड़कर अगले जन्म में किसी अन्य शरीर में प्रवेश करती है। यह विचार पुनर्जन्म और कर्म के सिद्धांतों पर आधारित है, जहां कर्म के अनुसार आत्मा का अगला जन्म निर्धारित होता है। सनातन धर्म के अनुसार जो चीजें हमारे साथ जाती हैं, वे हमारी कर्म की प्रवृत्तियां, संस्कार और आध्यात्मिक अनुभव होते हैं। भौतिक संपत्ति, मान सम्मान, धन आदि संसार में ही रह जाते हैं, लेकिन जो हमारे कर्म होते हैं वे हमारे अगले जन्म के रूप और प्रारब्ध को निर्धारित करते हैं। गरुड़ जी की गहरी जिज्ञासा को देखकर भगवान श्री कृष्ण ने मुस्कराते हुए उन्हें मृत्यु और आत्मा के गूढ़ रहस्यों के बारे में विस्तार से बताया। श्री कृष्ण ने कहा, हे गरुड़, मृत्यु के समय जीव की आत्मा के साथ भौतिक वस्तुएं नहीं जाती, बल्कि पांच ऐसी चीजें हैं जो आत्मा के साथ अगले जन्म तक जाती हैं। ये पांच चीजें उसके अगले जीवन और पुनर्जन्म को भी प्रभावित करती हैं। ये पांच चीजें हैं। एक, कर्म। भगवान श्री कृष्ण ने कहा, जीव के सभी कर्म उसके साथ जाते हैं। उसके अच्छे और बुरे कर्मों का फल उसे अगले जन्म में मिलता है। जैसा कर्म होगा वैसा ही फल भी मिलेगा। यही कर्म अगले जन्म का प्रारब्ध भी निर्धारित करते हैं। दो, ज्ञान। आत्मा ने पिछले जीवन में जो भी ज्ञान अर्जित किया होता है वह भी उसके साथ जाता है। ये ज्ञान व्यक्ति की चेतना और समझ को अगले जन्म में प्रभावित करता है। इस ज्ञान के आधार पर ही आत्मा अगले जन्म में सही और गलत का निर्णय लेती है। तीन, संस्कार। आत्मा के जीवन में किए गए सभी कार्यों के संस्कार भी उसके साथ जाते हैं। ये संस्कार व्यक्ति के व्यवहार और व्यक्तित्व को अगले जन्म में भी प्रभावित करते हैं। अच्छे संस्कार अच्छे व्यक्तित्व का निर्माण करते हैं और बुरे संस्कार विपरीत प्रभाव डालते हैं। चार, वासनाएं। जीव की इच्छाएं और वासनाएं भी आत्मा के साथ जाती हैं। यदि जीव सांसारिक इच्छाओं और वासनाओं में लिप्त होता है तो उसकी आत्मा उन्हीं वासनाओं के साथ अगले जन्म में प्रवेश करती है और उनका पीछा करती है। पाँच, आध्यात्मिक उन्नति व्यक्ति के द्वारा प्राप्त आध्यात्मिक अनुभव और उन्नति भी आत्मा के साथ जाती है। यदि किसी ने अपने जीवन में आध्यात्मिक प्रगति की है तो वह उसकी आत्मा को अगले जन्म में भी उन्नति की ओर प्रेरित करती है। भगवान श्री कृष्ण ने गरुड़ जी को समझाते हुए कहा कि कामना, इच्छा ही वह पहली और प्रमुख चीज है जो आत्मा के साथ मृत्यु के बाद भी जाती है। यह कामनाएं ही आत्मा को पुनर्जन्म के चक्र में बांधती हैं और उसे नया शरीर धारण करने के लिए प्रेरित करती हैं। भगवान श्री कृष्ण ने समझाया, जब किसी व्यक्ति की मृत्यु होती है तो उसका शरीर नष्ट हो जाता है, लेकिन उसकी इच्छाएं और लालसाएं समाप्त नहीं होती। ये कामनाएं उसके चित्त में बनी रहती हैं और आत्मा को नए शरीर की ओर खींचती हैं। इसी कारण आत्मा नए जन्म की यात्रा पर निकलती है। श्री कृष्ण ने आगे कहा, हमारे शास्त्रों में यह कहा गया है कि मोक्ष की प्राप्ति के लिए जीवन के अंत में सभी इच्छाओं का त्याग करना अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि जब तक आत्मा किसी कामना से बंधी रहती है, वह इस संसार में पुनः जन्म लेने के लिए विवश होती है। जो व्यक्ति अपनी मृत्यु के समय सभी कामनाओं का त्याग कर देता है, वही मोक्ष प्राप्त करता है और वैकुंठ लोक में स्थान पाता है, जहां उसे फिर से जन्म मृत्यु के चक्र में नहीं फंसना पड़ता। गरुड़ जी ने इस गहन बात पर विचार करते हुए पूछा, हे प्रभु, तो इसका अर्थ यह हुआ कि इच्छाएं ही हमें पुनर्जन्म के चक्र में बांधती हैं? भगवान श्री कृष्ण ने गरुड़ जी के इस निष्कर्ष का समर्थन करते हुए कहा, हाँ, हे गरुड़, इच्छाएं ही मनुष्य को संसार के चक्रव्यूह में बांधती हैं। जब तक मनुष्य अपनी कामनाओं से मुक्त नहीं होता, तब तक उसे इस संसार में बार बार जन्म लेना पड़ता है। यही कारण है कि हमारे धर्मशास्त्रों में बार बार इस बात पर जोर दिया गया है कि इच्छाओं का त्याग ही मोक्ष का मार्ग है। इस ज्ञान को प्राप्त करके गरुड़ जी ने समझा कि कामना आत्मा के साथ रहने वाली एक अत्यंत महत्वपूर्ण शक्ति है। यह वही शक्ति है जो आत्मा को जीवन मृत्यु के चक्र में बांधती है और इससे मुक्ति पाने के लिए इच्छाओं का त्याग आवश्यक है। भगवान श्री कृष्ण ने गरुड़ जी को समझाते हुए कहा, हे गरुड़, वासना भी एक ऐसी शक्ति है जो आत्मा के साथ मृत्यु के बाद जाती है और कामना का ही एक विशेष रूप है। यह मुख्य रूप से भौतिक और सांसारिक सुखों की इच्छा से जुड़ी होती है। वासना मनुष्य को भौतिक सुखों और आनंद की ओर आकर्षित करती है और उसे इस संसार के बंधनों में जकड़े रखती है। वासना का प्रभाव और मुक्ति का मार्ग।
गरुड़ जी ने वासना के विषय में और विस्तार से जानने की इच्छा व्यक्त की तो भगवान श्री कृष्ण ने कहा, वासना का अंत करना बहुत कठिन है। भले ही मनुष्य मृत्यु के निकट हो, फिर भी वह वासना से पूरी तरह मुक्त नहीं हो पाता। यह संसार के सुखों की चाह ही है जो मनुष्य को बार बार जन्म लेने के लिए मजबूर करती है। गरुड़ जी ने पूछा, हे प्रभु, क्या वासना से मुक्त होना संभव है? और यदि हाँ, तो कैसे? भगवान श्री कृष्ण ने उत्तर दिया, हे गरुड़, वासना से मुक्त होना संभव है, लेकिन यह अत्यंत कठिन कार्य है। मन, बुद्धि और आत्मा का संपूर्ण शुद्धिकरण आवश्यक है। केवल ध्यान, तपस्या और सच्चे ज्ञान के माध्यम से ही मनुष्य वासना से मुक्त हो सकता है। यही कारण है कि कई साधु और ऋषि अपने जीवन का अधिकांश समय तपस्या और साधना में व्यतीत करते हैं, ताकि वे वासना के बंधनों से छुटकारा पा सकें। वासना का पुनर्जन्म में प्रभाव। गरुड़ जी ने गहरे विचार में डूबकर पूछा, हे प्रभु, क्या वासना भी आत्मा के साथ अगले जन्म में जाती है? भगवान श्री कृष्ण ने उत्तर दिया, हाँ, हे गरुड़, वासना भी आत्मा के साथ अगले जन्म में जाती है। जिस प्रकार कामना मनुष्य को नया शरीर धारण करने के लिए प्रेरित करती है, उसी प्रकार वासना उसे भौतिक सुखों की प्राप्ति के लिए प्रेरित करती है। जब किसी मनुष्य की वासना अधूरी रह जाती है, तो वह उसे अगले जन्म में पूरा करने की दिशा में प्रयास करता है। यही कारण है कि धर्मशास्त्रों में यह कहा गया है कि वासना से बचना अत्यंत आवश्यक है। भगवान श्री कृष्ण ने गरुड़ जी को समझाते हुए कहा, कर्म तीसरी महत्वपूर्ण चीज है जो मृत्यु के बाद भी आत्मा के साथ जाती है। मनुष्य अपने जीवन में जो भी कर्म करता है, वे उसके साथ बने रहते हैं, चाहे वे अच्छे कर्म हो या बुरे। कर्म ही वह आधार होते हैं जो यह तय करते हैं कि आत्मा का अगला जन्म किस दिशा में जाएगा। भगवान ने बताया, यदि मनुष्य ने अपने जीवन में पुण्य कर्म किए हैं, तो उसे अगले जन्म में सुख और शांति की प्राप्ति होती है। लेकिन यदि उसने पाप कर्म किए हैं, तो उसे नर्क या कठिन परिस्थितियों का सामना करना पड़ता है। इसलिए कर्म का प्रभाव अत्यंत गहरा और दूरगामी होता है। गरुड़ जी ने इस पर सवाल किया, हे प्रभु, क्या कर्म की गति इतनी शक्तिशाली है कि वह हमें अगले जन्म में भी प्रभावित करती है? भगवान श्री कृष्ण ने उत्तर दिया, हाँ, हे गरुड़, कर्म की गति अत्यंत शक्तिशाली होती है। जो कर्म हम इस जीवन में करते हैं, वही हमारे अगले जन्म का आधार बनते हैं।
यही कारण है कि हमें सदैव अच्छे और पुण्य कर्म करने चाहिए, ताकि हमारा भविष्य उज्जवल हो और हम सुख और शांति का अनुभव कर सकें। कर्म की गति इतनी प्रभावशाली होती है कि वह सात जन्मों तक पीछा नहीं छोड़ती। इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण ने कर्म के महत्व को समझाते हुए कहा कि अच्छे कर्म ही मोक्ष और सुखद जीवन की ओर ले जाते हैं, जबकि बुरे कर्म आत्मा को पीड़ा और नकारात्मक परिणामों की ओर धकेलते हैं। इसीलिए धर्मशास्त्रों में सदैव अच्छे कर्म करने पर जोर दिया गया है। भगवान श्री कृष्ण ने गरुड़ जी की जिज्ञासा को समझते हुए चौथी चीज के रूप में कर्ज का महत्व समझाया। उन्होंने कहा, कर्ज एक ऐसा बोझ है जो मनुष्य के मरने के बाद भी उसकी आत्मा के साथ रहता है। यदि किसी ने जीवन में कर्ज लिया और उसे नहीं चुकाया तो यह कर्ज अगले जन्म में भी उसका पीछा करता है। गरुड़ जी को यह सुनकर आश्चर्य हुआ और उन्होंने पूछा, हे प्रभु, क्या कर्ज सच में मृत्यु के बाद भी आत्मा के साथ रहता है? भगवान श्री कृष्ण ने उत्तर दिया, हाँ गरुड़, कर्ज एक ऐसा बंधन है जो केवल भौतिक धन या वस्तुओं तक सीमित नहीं है, बल्कि यह आत्मा को बांधने वाला एक गहरा आध्यात्मिक और मानसिक बंधन भी होता है। भगवान श्री कृष्ण ने यह भी समझाया कि कर्ज न केवल आर्थिक हो सकता है, बल्कि भावनात्मक, मानसिक और आध्यात्मिक भी हो सकता है। उदाहरण देते हुए उन्होंने कहा कि यदि कोई व्यक्ति कर्ज लेकर मरता है और उसे चुकाने में असफल रहता है, तो यमलोक में भी उसे इसका हिसाब देना पड़ता है। इसके अलावा अगले जन्म में भी यह कर्ज उसके साथ जाता है और यह भी संभव है कि उस कर्ज के कारण उसे कठिनाइयों का सामना करना पड़े, जैसे किसी शारीरिक विकलांगता का सामना करना। गरुड़ जी ने इस पर गहन विचार किया और बोले, हे प्रभु, यह जानकर मुझे आश्चर्य हो रहा है कि कर्ज का प्रभाव इतना गहरा और दूरगामी हो सकता है। इसका मतलब है कि हमें न केवल अच्छे कर्म करने चाहिए, बल्कि अपने सभी कर्जों का भी निपटारा समय पर करना चाहिए। भगवान श्री कृष्ण ने मुस्कुराते हुए गरुड़ जी की बात का समर्थन किया और कहा, बिल्कुल सही, हे गरुड़। कर्ज का बोझ बहुत भारी होता है और जो व्यक्ति इसे लेकर मरता है, उसे इसका परिणाम अगले जन्म में भी भुगतना पड़ता है। इसलिए हमारे धर्म में यह कहा गया है कि मरने से पहले हर व्यक्ति को अपने कर्ज चुकाने का प्रयास करना चाहिए।
भगवान श्री कृष्ण ने गरुड़ जी की उत्सुकता को समझते हुए मुस्कुराते हुए उत्तर दिया, हे गरुड़, भक्ति वह सर्वोच्च शक्ति है जो किसी भी अवस्था में मोक्ष प्रदान कर सकती है। जब कोई व्यक्ति सच्चे हृदय से ईश्वर की भक्ति करता है तो यह भक्ति उसके जीवन के प्रत्येक क्षण में उसके साथ रहती है। यह न केवल इस जीवन में उसके कर्मों का मार्गदर्शन करती है, बल्कि मृत्यु के बाद भी आत्मा को एक नई दिशा देती है। उन्होंने आगे कहा, भक्ति आत्मा का सबसे गहरा संबंध भगवान के साथ जोड़ देती है। जब आत्मा अपने जीवन में भक्ति के पथ पर चलती है तो वह अपने सभी कर्मों, इच्छाओं और वासनाओं से मुक्त होने लगती है। भक्ति का प्रभाव इतना शक्तिशाली होता है कि यह आत्मा को पुनर्जन्म के चक्र से मुक्त कर उसे मोक्ष की ओर ले जाती है। गरुड़ जी ने इस पर विचार करते हुए पूछा, हे प्रभु, क्या यह भक्ति केवल विशेष साधनों या विधियों के द्वारा प्राप्त की जा सकती है, या कोई भी व्यक्ति इसे पा सकता है? भगवान श्री कृष्ण ने उत्तर दिया, भक्ति किसी विशेष साधनों या विधियों से बंधी नहीं है। हे गरुड़, यह हर उस व्यक्ति के लिए उपलब्ध है जो सच्चे हृदय से भगवान का स्मरण करता है और प्रेमपूर्वक उनकी आराधना करता है। भक्ति का मार्ग सरल और सहज है। यह प्रेम और समर्पण पर आधारित है। जो व्यक्ति अपने मन, वचन और कर्म से ईश्वर को समर्पित करता है, वही भक्ति के द्वारा मोक्ष प्राप्त करता है। उन्होंने आगे समझाया कि भक्ति का सबसे बड़ा लाभ यह है कि यह मनुष्य को उसके कर्मों के बंधन से मुक्त कर देती है। जब व्यक्ति भक्ति के मार्ग पर चलता है तो उसके पाप और पुण्य के बंधन उसे बांध नहीं पाते। यही कारण है कि भक्ति को मोक्ष का सबसे सरल और श्रेष्ठ मार्ग माना गया है। गरुड़ जी ने गहन श्रद्धा और उत्सुकता से यह बात सुनी और बोले, हे प्रभु, यह जानकर मुझे अत्यंत संतोष मिला कि भक्ति के माध्यम से मोक्ष प्राप्त किया जा सकता है। भगवान श्री कृष्ण ने गरुड़ जी की श्रद्धा को देखकर कहा, हाँ गरुड़, भक्ति ही वह अंतिम और शाश्वत वस्तु है जो आत्मा के साथ जाती है और उसे मोक्ष तक ले जाती है। भगवान श्री कृष्ण ने गरुड़ जी को समझाते हुए कहा, हे गरुड़, भक्ति एक ऐसी अमर शक्ति है जो न केवल इस जीवन में बल्कि अगले जन्मों में भी आत्मा के साथ चलती है। यदि कोई व्यक्ति इस जीवन में भगवान की सच्ची भक्ति करता है तो वह भक्ति उसके साथ उसके अगले जन्म में भी रहती है। यह भक्ति आत्मा का मार्गदर्शन करती है और उसे मोक्ष की ओर अग्रसर करती है। उन्होंने आगे कहा, भक्ति वह सेतु है जो आत्मा को भगवान के साथ जोड़ती है, और जब यह जुड़ाव हो जाता है तो संसार के दुख और बंधन उस आत्मा को छू नहीं पाते।
जब व्यक्ति अपने सारे कर्म भगवान को अर्पित कर देता है और हर परिस्थिति को ईश्वर की इच्छा मानकर स्वीकार करता है, तो उसके कर्म भी उसे बांधते नहीं हैं। वह संसार के चक्र से मुक्त हो जाता है। गरुड़ जी ने गहरे विचार में डूबते हुए पूछा, हे प्रभु, क्या यह भक्ति केवल एक जीवन तक सीमित रहती है या यह अगले जन्मों में भी साथ रहती है? भगवान श्री कृष्ण ने उत्तर दिया, भक्ति एक अमर शक्ति है जो एक जन्म से दूसरे जन्म तक आत्मा के साथ चलती है। जब व्यक्ति इस जन्म में भक्ति करता है तो यह भक्ति उसके अगले जन्म में भी उसकी आत्मा को मार्गदर्शन देती है। यही कारण है कि कई संत और भक्त अपने पिछले जन्म की भक्ति को याद कर इस जीवन में भी भगवान की आराधना करते रहते हैं। भगवान श्री कृष्ण ने गरुड़ जी को समझाते हुए कहा, जब मनुष्य भगवान की भक्ति करता है तो वह केवल इस जीवन में ही नहीं, बल्कि अगले जन्म में भी उसके साथ रहती है। भक्ति एक अनमोल संपत्ति है जो आत्मा को संसार और समय के हर बंधन को पार करने में सहायता करती है। यह भक्ति ही आत्मा को ईश्वर के समीप लाने का माध्यम बनती है और जन्म मरण के चक्र से मुक्त करती है। गरुड़ जी ने जिज्ञासा से पूछा, हे प्रभु, क्या भक्ति की कोई विशेष विधि है जिससे हम उसे और सशक्त बना सकते हैं? श्री कृष्ण ने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया, हे गरुड़, भक्ति में कोई विशेष विधि नहीं है। यह मनुष्य के सच्चे प्रेम और समर्पण पर आधारित है। भक्ति का मार्ग सरल है, जिसमें केवल प्रेम और श्रद्धा की आवश्यकता होती है। जब कोई व्यक्ति निस्वार्थ भाव से भगवान के प्रति प्रेम और विश्वास रखता है, तब वह अपनी भक्ति को सशक्त बनाता है। इसे किसी विशेष पूजा पाठ या अनुष्ठान से नहीं मापा जा सकता। भक्ति का सबसे सरल रूप है भगवान के प्रति प्रेम और निष्ठा। गरुड़ जी ने श्रद्धा से कहा, हे प्रभु, आपने मुझे इस महान सत्य से अवगत कराया। अब मैं समझ गया हूँ कि भक्ति ही वह सबसे महान वस्तु है जो मृत्यु के बाद भी आत्मा के साथ रहती है और उसे मोक्ष तक पहुंचाती है। उन्होंने गहरी संतोष के साथ कहा, हे प्रभु, आपने आज मेरे सभी प्रश्नों का उत्तर देकर मुझे असीम ज्ञान प्रदान किया है। अब मैं समझ गया हूँ कि मृत्यु के बाद भी आत्मा के साथ कुछ चीजें रहती हैं। भगवान श्री कृष्ण ने गरुड़ जी को बताया, कामना, वासना, कर्म, कर्ज और पुण्य ये पांच बातें आत्मा के साथ जीवन के बाद भी चलती हैं और हमें एक नए जीवन की दिशा दिखाती हैं।
उन्होंने आगे कहा, यह संसार कर्म और फल के नियम को मानता है। जिस प्रकार मनुष्य जो कर्म करता है वही उसका भविष्य निर्धारित करता है। भगवान ने समझाया कि इसलिए यह आवश्यक है कि हम अपने जीवन में अच्छे कर्म करें, अपनी इच्छाओं और वासनाओं को नियंत्रित करें, कर्ज से मुक्त रहें और पुण्य कार्यों को महत्व दें। यही मार्ग है जो हमें मोक्ष की ओर ले जाता है। गरुड़ जी ने भगवान श्री कृष्ण को प्रणाम करते हुए कहा, हे प्रभु, आपके ज्ञान और आशीर्वाद के लिए मैं आपका अत्यंत आभारी हूँ। भगवान ने उन्हें आशीर्वाद दिया और कहा, जाओ हे गरुड़, और इस ज्ञान को संसार में फैलाओ। जो भी इस सत्य को समझेगा वह अपने जीवन को सच्चाई और धर्म के मार्ग पर ले जाएगा। भगवान श्री कृष्ण के चरणों में प्रणाम करते हुए गरुड़ जी ने आकाश की ओर उड़ान भरी। उनके मन में शांति और संतोष का अनुभव हो रहा था। उन्होंने ठान लिया कि वे इस अमूल्य ज्ञान को संसार के हर कोने तक पहुंचाएंगे ताकि सभी जीव अपने जीवन और मृत्यु के सत्य को समझ सकें। इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण ने गरुड़ जी को पांच महत्वपूर्ण बातें बताईं जो मृत्यु के बाद आत्मा के साथ जाती हैं: कामना, वासना, कर्म, कर्ज और पुण्य। ये पांच बातें ही हमारे अगले जन्म को निर्धारित करती हैं। यह ज्ञान न केवल गरुड़ जी के लिए बल्कि समस्त जीवों के लिए मार्गदर्शक होगा। यह दिखाता है कि सच्चाई और धर्म के मार्ग पर चलने से हम अपने जीवन को कैसे सार्थक बना सकते हैं। भगवान श्री कृष्ण का यह उपदेश मानवता के लिए एक अमूल्य धरोहर है जो हमें सही दिशा में प्रेरित करता है। यदि इस वीडियो में कहीं कोई त्रुटि हो तो हम आपसे क्षमा चाहते हैं। हर हर महादेव। दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आज की वीडियो आपके लिए लाभदायक होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो कृपया इसे लाइक करें और इसे अपने परिवार और दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल बलवीर कोट्स पर नए हैं तो कृपया सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को दबाएं ताकि आपको हमारी सभी नई वीडियोस की सूचनाएं सबसे पहले मिले। महादेव जी का आशीर्वाद पाने के लिए कमेंट में हर हर महादेव लिखें। ओम नमः शिवाय। नमस्कार दोस्तों।